सो हे गाइस, कैसे हो? मैं हूं बलराम और आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं mpokket के कुछ Bad Updates के ऊपर। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि 2020 से मैं mpokket app use करते आ रहा हूं और काफ़ी अच्छा ऐप रहा है, लेकिन 2020 से लेकर के 21 में 22 में कुछ ऐसे ऐसे अपडेट्स आए हैं जिसकी वजह से mpokket यूजर को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग को पता है कि जब मैं 2020 में mpokket लोन इंस्टॉल किया था, शायद आप लोग भी किए होंगे, तो उस समय क्या था कि अगर आप दो हज़ार रुपये लोन लेते थे ना, तो वहाँ पे आपको दो हज़ार रुपया लोन प्रोवाइड कर दिया जाता था। पाँच सौ लेते थे, पाँच सौ रुपया लोन प्रोवाइड कर दिया जाता था। उसके बाद 2021 में 22 में कुछ ऐसे ऐसे अपडेट्स आए हैं जो कि लोगों को काफी ज्यादा प्रॉब्लमों का सामना करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम उन्हीं अपडेटों के ऊपर बात करेंगे कि आखिर ये Bad Updates क्या है। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को दिख रहा होगा बैकग्राउंड की कुछ अलग टाइप का दिख रहा होगा, क्योंकि फ्रेंड्स मैं अभी फिलहाल दीदी गाँव आया हुआ हूँ और आप लोगों को पता है कि रिश्तेदार के पास जाओ चाहे घर पे जाओ तो वीडियो बनाने में कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। इसलिए मैं जब तक गांव में हूं तब तक आउटडोर में ही वीडियो शूट कर रहा हूं। और मैं एक सेटअप के लिए भी सोच रहा हूं कि मैं एक सेटअप बनाऊंगा ताकि वीडियो बनाने में प्रॉब्लम ना हो। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि वीडियो बनाने में कितना ज़्यादा प्रॉब्लम है फेस करनी पड़ रही है। तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो होने वाली है वो mpokket के ऊपर एक Bad Update आई है उसके रिगार्डिंग होने वाली है। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग को पता है कि मैं शुरू से लेकर अभी तक mpokket के बारे में अच्छा ही बताते आया हूँ कि mpokket app ऐसा है वैसा है, इसका ये प्रॉब्लम आती है तो आपको कैसे सॉल्व करना है, ये चीज़ कैसे करना है, वो चीज़ कैसे करना है। और मैंने ये भी सोचा था कि mpokket के ऊपर एक ऐसी वीडियो बनाऊं ताकि लोगों को ये जागरूक कर सकूं कि mpokket का जो फीडबैक है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन उसी बीच mpokket का कुछ ऐसे ऐसे Bad Updates आए हैं जिसकी वजह से मेरा दिल अंदर से अलाउ नहीं कर रहा है कि मैं mpokket के ऊपर कोई अच्छा सा वीडियो बनाऊं। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि जब आप 2020 में लोन लेते थे तो आप जब लोन पैड करते समय एक या दो दिन लेट कर देते थे तो वहां पे आपको जो पेनल्टी चार्जेज होता था या लेट फीस जो होता था, कभी-कभी तो एक दिन मर्ज भी कर दिया जाता था, एक दिन तक आप लेट फीस नहीं भी दे सकते थे। लेकिन mpokket डे बाय डे कुछ ऐसे ऐसे Bad Updates ला रहे हैं जिसकी वजह से यूजर को काफी ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। जैसे कि फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अगर कोई भी लोन एप्लीकेशन मतलब अपने यूजर को हरासमेंट पहुंचाता है तो वो लोन एप्लीकेशन का ban होने का काफी ज्यादा संभावना हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं ये भी बताने वाला हूँ कि mpokket loan application ban होगा या नहीं। तो मैं बताना चाहूंगा कि अगर mpokket loan application ज्यादा से ज्यादा अगर लोगों को हरासमेंट पहुंचाता है, जैसे कि फ्रेंड्स उसके Bad Updates के बारे में बताना चाहूंगा कि जैसे पहले उसका जो पेनल्टी चार्जेस था वो मात्र पाँच सौ रुपये अगर आप लोन लेते थे तो मात्र आपको चार रुपये देना पड़ता था एक दिन का पेनल्टी चार्जेस।
अगर आप एक हज़ार रुपया लोन लेते थे तो आठ रुपया देना पड़ता था। इसी प्रकार अगर आप दस हज़ार रुपया भी लोन लेते थे तो वहाँ पे आपको अस्सी रुपया पेनल्टी चार्जेस देना पड़ता था। लेकिन यहाँ पे कुछ अलग सीन हो गया है। अगर आपका दस हज़ार हो चाहे आठ हज़ार, सात हज़ार, नौ हज़ार रुपया अगर आपका लोन है, अगर आप एक दिन भी लेट जमा करते हो तो वहाँ पे आपको दो सौ से लेकर के तीन सौ तक आपको पेनल्टी चार्ज पे करना पड़ सकता है। और ये पे भी कर रहे हैं लोग, जैसे कि मैं भी देखा हूँ फ्रेंड्स, हमारे भी अकाउंट पे आए हुए थे कि ऐसे ऐसे अपडेट आए हुए हैं mpokket में। वैसे तो मैं mpokket का सारा पैसा पेड कर चुका हूँ, मेरा सिविल भी अपडेट नहीं हुआ। तो ये सब Bad Update देखकर मेरा भी अंदर से दिल अलाउ नहीं कर रहा है कि मैं उसके ऊपर कुछ अच्छा फीडबैक दूँ। तो मैं mpokket से यही कहना चाहूँगा, आप कुछ अच्छे अच्छे अपडेट लाइए जिसकी वजह से मैं आपके ऐप के ऊपर कोई अच्छा सा फीडबैक दे सकूँ, ताकि लोग आपके ऐप को प्यार करें, आपके ऐप को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब ऐसे ही आप Bad Update लाते रहेंगे तो फिर आपके ऐप को भी खतरा है, लोग जाके आरबीआई को स्ट्राइक मारेंगे कि ये ऐप हमारे साथ हरासमेंट कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, तो फिर आपके ऐप जो है वो ban भी हो सकते हैं। मैं यही कहना चाहूँगा mpokket के टीम से कि प्लीज़ आप अपने अपडेट में कुछ सुधार कीजिए ताकि लोगों को यूज करने में आसानी हो, लोग उससे हरासमेंट फील ना करें। अभी मैं बताने की कोशिश करूंगा, जिन लोगों की सैलरी नहीं है काफ़ी ज़्यादा हरासमेंट फील कर रहे हैं। भाई जिन लोगों की सैलरी है वो तो चुका देंगे, लेकिन आप स्टूडेंट को लोन प्रोवाइड कर रहे हो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि आप एक स्टूडेंट को लोन प्रोवाइड कर रहे हो, स्टूडेंट को लोन दे रहे हो और उसके ऊपर आप डबल डबल पेनल्टी चार्जेज मार रहे हो जितना आपका होना भी नहीं चाहिए। तो एक हरासमेंट होता है और स्टूडेंट का हरासमेंट होता है, तो जिसकी वजह से आपके ऐप का ban होने का ज़्यादा संभावना हो जाता है। अगर सारे स्टूडेंट्स जाके आरबीआई पे स्ट्राइक मारे तो आपके ऐप का ban होने का जो चांसेस होता है वो 80% हो जाता है। तो ये वीडियो मेरा किसी से द्वेष नहीं था, अंदरूनी लड़ाई नहीं है जिसकी वजह से मैं ये बना रहा हूँ। ये वीडियो बनाने का मोटिव ये था कि आप अपने ऐप पे कुछ अच्छे अच्छे अपडेट्स दीजिए ताकि यूजर को प्रॉब्लम ना हो। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। सो फ्रेंड्स, I hope कि आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी। तो please like this video and also subscribe my channel. फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।